सर्वेभ्यो नमाह देवबाणि संस्कृतं यूटूर चलद्रिशंपती धवताम अवती नाम्च आर्दं स्वागतं अमित्रो आज हम रचनान वाद कौमदी की लाइव कक्षा संख्या एक सौन्वे को पढ़ने जा रहे हैं कितने एक सौन्वे वन नाइन्टी सिक्स को ये पूरी पुस्तक हम पढ़ा रहे हैं अब ये समाप्ती की तरफ चल रही है जो भी हमारे चैनल पर नए पाठक जोड़ते हैं और इस कक्षा को यदि वो प्रथम बार देख रहे हैं इस कोर्स की उन्होंने अन्य कक्षाओं को नहीं पढ़ा है तो आपसे निवेदन कर देना चाहता हूं कि आप इस पूरी पुस्तक के जो कक्षाएं हैं जो कोर्स तैयार किया हैं रचनानवाद कौमुदी नाम का उस प्लेलिष्ट में एक कॉलम है रचनानवाद कौमुदी उस पर क्लिक करके 195 जो अभी तक पढ़ा दी हैं और आगे भी कुछ कक्षाएं बनेंगी सभी कक्षाओं को उस प्लेलिष्ट में क्लिक करके करमानुसार पढ़ें तब आपको ये पुस्तक आपकी संस्कित भाशा को बहुत अच्छा बना देगे आप जो ग्रामेटिकल जो मिश्टेक्स होती हैं गलतियां होती हैं व्याकरण द्रिष्टी से वो नहीं करेंगे आप शुद्ध संस्कित को लिखेंगे शुद्ध समझेंगे ठीक है चलिएगा अब आगे चलते हैं आज हमारा जो चल रहा है हम एक निबंध एक पैराग्राफ निबंध नहीं है पैराग्राफ है गत कक्षा में मैंने आपको पढ़ाया था ग्राम में जीवन ठीक है आज का जो विशय है वो है शिष्टा चार आप देख रहे होंगे शिष्टा चार चलिएगा जीएगा शिष्टा चार हिंदी को मैं पढ़के आपको बताता हूँ फिर आपको उसकी संस्कित बनानी है और मैंने इसकी जो संस्कित बनाई है वो अभी पढ़के आपको बता हूँ शिष्टों अर्थात सज्जनों के आचार को शिष्टा चार कहते है सज्जन पुरुष सदा दूसरों का उपकार करते हैं अपने से बड़ों का आदर और सम्मान करते हैं दूसरों के दुख में दुखी होते हैं अपने स्वार्त की सिद्धी के लिए दूसरों की कोहानी नहीं पहुंचाते हैं मदुर वच्चन बोलते हैं प्रत्येक मनुष्य को शिष्टाचार का पालन करना चाहिए उसका करतब्य है कि वह बड़ों की आज्यां का पालन करे उनका आदर करे अपने सम्मंदियों से प्रेम करे असत्या न बोले निरार्थक विवाद न करे सबसे स्नेह का व्यवहार करे इसमें जो मौटे मौटे शब्दें जो लिखा हुआ है इसके लिए यहाँ पर डॉक्टर कपिल देव जी ने नीचे शब्द दिये हैं उन्हीं का प्रियोग हमें कर लेना है तीक है जैसे उपकुर्वंती जेश्ठा नाम परेशाम नापकुर्वंती शिष्ठा चारह पालनी यहाँ जेश्ठा नाम व्यवहारे तो जहां-जहां करम से दिया गया है तो उसी करम से हमको कर लेना है ठीक है वो मैंने भी किया हुआ है अब आजाईएगा मैंने जो आपके लिए सायोग के लिए लिखा है उसको मैं पढ़के बताता हूँ आपको ठीक है देख लिजेगा शिष्टा चारहा शिष्टा चार शिष्टा नाम सज्जना नाम आचार शिष्टा चारह कत्यते मैंने संदी करके लिखा हुआ ठीक है अन्य शिष्टा नाम अर्थात सज्जना नाम शिष्टा और सज्जन परेवची हैं तो उनका जो आचारह आचार है वो शिष्टा चार कहा जाता है यहां संदी कर दिया है विसरको सा सकोष्य कर दिया है ठीक है सज्जनाह सदा परेशा मुपकुर्वन्ती सज्जन लोग हमेशा दूसरों का उपकार करते हैं ये श्था नाम आदरम सम्मानम्च कुर्वन्ती मानि अपने से बड़े लोगों का आदर और सम्मान करते हैं परेशा मुपकुर्वन्ती दूसरों के दुख से दुखी होते हैं स्वार्थ सिद्ध्याई ये क्या हलनत है ठीक है स्वार्थ सिद्ध्याई परेशा मुपकुर्वन्ती अपने मन अपने स्वार्थ की सिद्धी के लिए दूसरों का नुकसान नहीं करते हानी नहीं करते हैं ते मदुराणी वचनानी वदंती वे मधुरवचन बोलते हैं प्रत्यक मनुष्य के द्वारा शिष्टाचार का पालन करना चाहिए तस्या करतब्यमस्ति यतसा जेश्ठा नाम आज्याम पालेत उसका करतब्य है कि वह जेश्ठा लोगों की अपने से बड़े लोगों की आज्या को पाले तेशा माधरम कुरियात उनका आदर करे स्वा संबंधिशू प्रेम कुरियात अपने सगे संबंधियों में प्रेम करे प्रेम जिसमें करते हैं उसमें सब्सक्राइब होती है नियम पढ़ाता आमने और है आपका अचत्यम न भूयात जूट न बोले निरर्थकम विवादम न कुरियात बिना मतलब के अल्तु में लड़ाई जगड़ा ना करें सरवेशु स्नेहेन व्यवहारे सभी के साथ मने सब मैं सब लोगों में ने हमने प्रेम के साथ व्यवहार करें ये मैंने ट्रांसलेट कर दिया आप स्वयम इसको कर सकते हैं इतना के लिए ये करना बहुत आवश्यक है ठीके चलिएगा मित्रो तो ये शिष्टाचार हो गया अगली कशा में इसके आगे का जो निबंध है उसको पढ़ेंगे ठीके अब ध्यान देंगे मित्रो ये दुतिय भाग है आप देख रहे हैं मैं दिखा देता हूं आपको अभी प्रारंबिक संस्कृत को सीखने के लिए ये पुस्तक है स्पोर्स को भी अब तयार कर दिया ही गया है थोड़ी सी कक्षाएं कंप्लिट हो जाएगा अब इसके बाद शिग्र ही इसका जो तीसरा भाग है प्राउड रचनानवाद कौमदी ज्यां रखे कौन से प्राउड रचनानवाद कौमदी की कक्षा चलने वाली है इसका भी पूरा कोर्स हम तैयार करेंग और आपको संस्कृत का महान पंडित और पंडिता बना देंगे ये हम आपको विश्वास के साथ बचन देते हैं जो भी पाठक इस पुस्तक को पढ़ना चाहते हैं उनसे निवेदन हैं कि वो इस वाट्सप नमबर पर जो आपको वाट्सप नमबर दिया गया है 958 2104261 इस पर संपर्क करके अपना कि इस कक्षा में सामिल होने के लिए हैं कि संपर्क करें आपसे कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा कोई फीस नहीं ली जाएगी केवल आपको लाइव कक्षा का लिंक प्राप्त हो जाए तदर्थ ये आपको सूचना दी जा रही है बार बार सूचना नहीं देंगे ठीक है चलिएगा अब हम आगे तीसरे भाग की तरफ बढ़ जाएंगे फिर इसको पढ़ेंगे लंबे समय तक इसमें और अच्छी सामगरी है ठीक है चलिएगा मित्रो प्रतेक पाठक का करतब दिबनता है कि संस्कृत माता का स्वागत देववानी संस्कितम योटूब चैनल पर उसकी प्रतेक कक्षा को पढ़ने से पूर्व लाइक करके करें करना चाहिए स्वागत संस्कित आपके मस्तिस्क में संस्कित के प्रती शद्धा स्थापित होगे आप संस्कित भाषा के लिए समर्पित वनेंगे आपके अंदर संस्कित भाषा के प्रती आत्मिय भाव जागेगा प्रतेक कक्षा को लाइक अवश्य किया करें पढ़ने से पहले स्वागत कोई भी हमारे घर में आता है, हम उसका स्वागत करते हैं, नमस्कार करते हैं, जैसे संस्कित माता को जब आप पढ़ना अपने अंदर प्रविश कराना चाहते हैं, संस्कित माता आपके अंदर जाना चाहती है, तो पहले उसको स्वागत करें, स्वागत कैसे कर सकते हैं, एक ही तरीका है, ल कवश्च किया करें सर्वे भ्यो नमा हूँ